Hello friends, Amrish and Jaya Patel नई भोजन प्रथा से हमारा ये फिफ्टी सेवन्थ वीडियो है रेसिपी में। आज हम आपको बताएंगे चीकू हलवा, सपोटा इंग्लिश में उसको बताते हैं। चीकू जो अपने यहाँ मिलता है उसका हलवा बनाना है। Raw food recipe बहुत इजी होती है, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है क्योंकि हमें सिर्फ मिक्सिंग ही करना होता है। मेन इंग्रेडिएंट में ये है चीकू। जो चीकू होता है उसको मैश कर देना है। જે ચીકુ આપણા હોય એને સારી રીતે છૂંદી નાખવાના છે અને આ રીતે એનો મેશ કરી દેવાનો। बाद में उसमें ऐड करने के लिए जो Ingredients है उसमें है ये कोकोनट, ऐसा बारीक लेना है। નારિયેળનું બહુ નાની ઝીણી છીણ લેવાની। इलायची पाउडर ये उसको सजाने के लिए है, किशमिश और ये है ड्राई फ्रूट्स, ये है पतली स्लाइस की हुई બાદામ। તમારે આ રીતે ડ્રાય ફ્રૂટ્સ અને એ જે સજાવવા માટે લેવા હોય। हलवा थोड़ा थिक करने के लिए ये आपको इसमें डालना है, आपके टेस्ट के हिसाब से उसको डाल सकते हैं। और आप देखो ऐसे मिक्स कर लेना है। चीकू में आपको देख लेने का, हमने अब ये चेक कर लिया है, ये चीकू बहुत स्वीट है इसके लिए। अगर आपका चीकू स्वीट बेस वाला नहीं है तो इसमें आप हनी या काकवी ऐड कर सकते हो स्वीटनर के बेस पे। आपका सिर्फ दो मिनट में चीकू का हलवा तैयार हो जाता है। आपके घर में अगर स्वीट टूथ है, आपको बहुत मिठाई खाने की इच्छा है, तो इससे ज़्यादा हेल्दी डिश कोई तैयार नहीं होती है और इतनी क्विक। आप मेरा व्हाट्सअप, फेसबुक, टेलीग्राम और यूट्यूब पे कांटेक्ट कर सकते हैं nine eight seven double nine two six double two zero. आप हो सके उतना ये Raw food Recipe की जो भी रेसिपी है सबको फॉरवर्ड करें। मैक्सिमम लोगों को लोगों को हमें समझाना है कि भाई रॉ फूड में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है और वो बिल्कुल हेल्दी रहती है। हमारा मेन इंटेंशन ये है। Thank you, thank you very much.